नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। हमारे कोई भी शिक्षक साथी जो कि PhD करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है और अन्य शिक्षक भी देख सकते हैं जानकारी के लिए। जो भी शिक्षक साथी PhD sevice में रहते हुए करना चाहते हैं तो उनको विभाग से परमिशन लेनी होती है। परमिशन देने के पश्चात में कुछ शर्तें रखी जाती हैं विभाग की। आइए इस वीडियो में वो शर्तें देख लेते हैं कि PhD के दौरान कौन-कौन सी शर्तों का पालन करना कर्मचारी के लिए आवश्यक हो जाता है। तो इसमें पहला पॉइंट दे रखा है कि PhD स्वयं के खर्चे पर ही करनी होगी, सरकार से किसी प्रकार की सहायता नहीं होगी। PhD करने के लिए किसी भी प्रकार का अवकाश, अध्ययन अवकाश स्वीकृत नहीं किया जाएगा, परंतु प्रार्थी के द्वारा सर्वेक्षण प्रयोग करने के लिए नियम अनुसार स्वयं का अर्जित अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है, बशर्ते विद्यालय व्यवस्था में विपरीत प्रभाव नहीं पड़े। कहने का मतलब एक्स्ट्रा इसके लिए लीव प्रदान नहीं की जाएगी। जो व्यक्ति के पास में, कार्मिक के पास में सीएल वगैरह, मेडिकल मेडिकल तो इसमें अलाउड नहीं होगा, बाकी और पीएल वगैरह हैं उनके द्वारा वो अपने जो सर्वेक्षण के कार्य हैं वो कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट दे रखा है, PhD शोध शोध कार्य के दौरान कर्तव्य निर्वहन में विपरीत प्रभाव पड़ने पर अनुज्ञा निरस्त की जा सकती है। अगर विभाग को ऐसा लगता है कि आपके विद्यालय में जाने से या फिर आपके PhD करने से विभाग के कार्यों पर गलत प्रभाव पड़ रहा है तो आपकी जो परमिशन दी गई है उसको निरस्त भी की जा सकती है। अनुज्ञा दिनांक से एक वर्ष की अवधि में यदि PhD पंजीयन नहीं होता है तो अनुज्ञा स्वतः ही निरस्त मानी जाएगी। यानी कि आपने परमिशन ली है तो उसके एक साल के भीतर भीतर आपको PhD में रजिस्ट्रेशन करवाना आवश्यक है, नहीं तो जो परमिशन है वो रिजेक्ट मानी जाएगी। पाठ्यक्रम की वैधता नहीं होने की स्थिति में अथवा मान्यता न होने की स्थिति में संबंधित कार्मिक उत्तरदायी होगा। PhD की उपाधि प्रदत्त होने पर शोध सारांश व उपाधि की प्रमाणित प्रति इस कार्यालय को प्रस्तुत करनी होगी। हमें विभाग को भी सूचना देनी होगी जब हमारी PhD कंप्लीट हो जाएगी। आगे देखते हैं, यह अनु अनुज्ञा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग एम फिल PhD उपाधि के लिए न्यूनतम मानक व प्रक्रिया विनियम 2016 का संबंधित विश्वविद्यालय एवं कार्मिक द्वारा पालन किए जाने के अध्ययन जारी की जा रही है। उक्त अनुज्ञा दिए गए दिए जाने से अधिकारी कर्मचारी को किसी स्थान विशेष पर पदस्थापन निरंतर रखने का अधिकार नहीं मिल पाएगा और उसका स्थानांतरण किया जा सकता है। यह भी मोस्ट पॉइंट है। अगर कोई कर्मचारी PhD करता है तो यह ज़रूरी नहीं है कि उसका ट्रांसफ़र नहीं होगा। यदि विभाग किसी कारणवश से ट्रांसफ़र किया जाता है तो कर्मचारी को वो ट्रांसफ़र स्वीकार करना होगा। बस ये सारी आठ बिंदु दे रखे हैं जो कि महत्वपूर्ण हो जाते हैं और ये सामान्य से नियम हैं, इनको हमें पता भी होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें। जो साथी अगर PhD करना चाहते हैं उनको आप शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching this video.